Hello everyone, welcome back to my channel Parveen classes. I am Tabassum Parveen. Class 10 exercise 2.3 का क्वेश्चन नंबर सेकंड आज करेंगे। इससे पहले वाली वीडियो में क्वेश्चन नंबर वन हम मैंने सॉल्व किया था, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो पहले आप वो वीडियो देखें, क्योंकि हमने बेसिक डिवाइड करने का जो पूरा प्रोसेस है वो हमने क्वेश्चन नंबर वन में सीखा है। देन क्वेश्चन नंबर टू आप इस वाली वीडियो में देखें फर्स्ट के बाद। क्वेश्चन नंबर टू में लिखा है check whether the first polynomial is a factor of second polynomial by dividing the second polynomial by the first polynomial. मतलब check whether the first polynomial, first polynomial क्या है, ये वाला है। फर्स्ट पॉलिनोमियल को आ, हमें चेक करना है कि first polynomial is a factor of second, ये ये इसका फैक्टर है या नहीं। यहाँ पे कॉमा है, कॉमा के बाद दूसरा पॉलिनोमियल स्टार्ट हो जाता है, ये इसका फैक्टर है या नहीं, by dividing the second polynomial, जो कि हमें पता करना है कि इसको अगर हम डिवाइड करें इससे तो हमें पता करना है कि ये फैक्टर है या नहीं है, राइट। तो हमें ये वाली वैल्यू अंदर रहेगी और ये वाली वैल्यू बाहर रहेगी और सीधा सीधा सिंपल हमें इसे डिवाइड करना है, राइट। और इसमें हमें ये चीज़ ध्यान रखना है फैक्टर होगा या नहीं होगा वो हम कैसे पता करेंगे, जब हमारा डिवाइड करने के बाद रिमाइंडर जीरो के बराबर आ जाता है तो हम वो बोलेंगे कि ये हमारा फैक्टर फैक्टर है। स्टार्ट करते क्वेश्चन नंबर वन से। तो हमारा जी एक्स ये वाली वैल्यू है और पी एक्स ये है। जी एक्स क्या होता है, डिवाइज़र, और पी एक्स होता है डिविडेंड। तो हम लिख लिख सकते हैं g x equal to t square minus three और पी एक्स है डिविडेंड है टू टी टू टी का square power four plus three t की power cube minus two t की power square minus nine t minus twelve t, right. तो ये हमारे पास क्वेश्चन है। अब हमें इसमें क्या देखना है कि जो आर है, आर इक्वल टू ज़ीरो आना चाहिए तो ही ये फैक्टर है, ये फैक्टर तभी कहलाएगा। और अगर आर की वैल्यू नॉट इक्वल ज़ीरो आ जाती है तो ये नो नो फैक्टर हो जाएगा, राइट। तो बस हमें ये चीज़ें ध्यान रखनी है, बस सिंपल से ऐसे डिवाइड करना है और फिर हमें पता करना है कि रिमाइंडर ज़ीरो आ रहा है या नहीं। तो सबसे पहले यहाँ पे ले लेते हैं टी, और हमें ये भी देखना है कि ये सीरियल वाइज है या नहीं, डिसेंडिंग ऑर्डर में है या नहीं, स्पेस है या नहीं। टी की पावर फोर है, फिर थ्री है, फिर टू है, फिर वन है, फिर कांस्टेंट है। तो ये बिल्कुल ठीक पा बिल्कुल ठीक डिसेंडिंग ऑर्डर में है। और ये वाली वैल्यू भी तो लिख सकते हैं टी की power square minus three two t की पावर फोर प्लस थ्री टी की power cube minus two t की power square minus nine t minus twelve, right. इसको डिवाइड करेंगे सबसे पहले मैंने क्या बताया था, फर्स्ट स्टेप ये वाली जो वैल्यू पहला टर्म है, फर्स्ट टर्म टू टी का फोर यहाँ लिख लेंगे, अपॉन में ये वाली पहली वैल्यू जी, जी एक्स की फर्स्ट टर्म टी की पावर स्क्वायर। अब टी की पावर स्क्वायर टी की पावर फोर, तो यहाँ पे इसका मतलब क्या है, ये टी फोर टाइम है, ये टी टू टाइम है, तो टू टाइम से ये कट जाएगा तो टू टाइम बचेगा, तो हम लिख सकते हैं टू टी की पावर स्क्वायर, राइट। अब इस पूरे का, इस पूरे का मल्टीप्लाई इस पूरे से करेंगे तो ये आ जाएगा टू को टू टी स्क्वायर को टी स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा टू टी की पावर फोर, टू टी को माइनस थ्री से करेंगे टू थ्री जा सिक्स और पावर कितनी हो जाएगी टी की पावर स्क्वायर, क्योंकि यहाँ पे टी नहीं है, यहाँ पे स्क्वायर है, तो यहाँ पे तो कांस्टेंट नंबर है, तो इसकी वैल्यू स्क्वायर में आएगी, तो स्क्वायर में इसके नीचे आएगी ना कि इसके नीचे, क्योंकि अगर पावर क्यूब होती तो हम इसके नीचे लेते, बट यहाँ पे क्यूब नहीं आया तो इसके नीचे लिखेंगे। तो ये हो जाएगा ये प्लस ये माइनस, तो माइनस सिक्स टी की पावर स्क्वायर। अब तो यहाँ पे कोई नंबर नहीं बचा। अब साइन चेंज, ये प्लस है तो माइनस, ये प्लस है, ये माइनस है तो प्लस, ये कट जाएगा प्लस माइनस, ये जो नंबर है डायरेक्ट नीचे आ जाएगा थ्री टी की पावर क्यूब। अब ये माइनस है ये प्लस है, तो ये बीच वाला जो साइन है इसको इग्नोर कर देते हैं, तभी हम नीचे सेकंड वाला साइन लगाते हैं। तो टी, सिक्स टी में से टू टी माइनस करेंगे तो आ जाएगा प्लस का फोर टी स्क्वायर, राइट। उसके बाद ये वाले जो नंबर है रिमेनिंग ये ऐसे लिख लेंगे। अब ये वाला टर्म, अब ये वाली लाइन में पहला टर्म ये है तो ये लिखेंगे साइड में, साइड में थ्री टी का क्यूब अपॉन में टी जी एक्स वाला। अब इसमें देखिए टी की पावर क्यूब है, मतलब यहाँ पे टी, टी थ्री टाइम है, यहाँ पे टी टू टाइम है, तो ये कट जाएगा इससे। यहाँ पे क्या बचा, थ्री टी बचा, थ्री टी ये प्लस में, यहाँ पे कोई साइन नहीं होता तो प्लस माना जाता है, तो यहाँ लिखेंगे प्लस में थ्री टी। अब थ्री टी को इस पूरे से मल्टीप्लाई करके यहाँ लिखेंगे, थ्री टी को टी स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा कितना, थ्री टी की पावर क्यूब। थ्री टी को माइनस थ्री, थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ पे सिंगल टी है, यहाँ पे टी है ही नहीं, तो यहाँ पे सिंगल टी ही आएगा वेरिएबल की जगह, तो यहाँ पे इसके नीचे आ जाएगा माइनस का plus minus minus nine t, right. Sign change, ये प्लस है तो माइनस, ये माइनस है तो प्लस, ये कट जाएगा प्लस माइनस, ये फोर टी नीचे आ जाएगा, नाइन टी नाइन टी, ये भी, ये माइनस है ये प्लस है, ये भी कट गया, यहाँ पे क्या आएगा माइनस का ट्वेल्व, राइट। अब ये वाला नंबर फोर टी अपॉन में टी स्क्वायर, अब ये क्या नंबर आ गया टी स्क्वायर, अच्छा यहाँ पे स्क्वायर है, सॉरी यहाँ पे स्क्वायर है, यहाँ पे भी स्क्वायर, ये टी से ये टी स्क्वायर कट जाएगा तो यहाँ पे क्या बचेगा ओनली फोर, वो भी प्लस का, तो यहाँ लिखेंगे प्लस का फोर। अब फोर को इस पूरे से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा प्लस प्लस फोर और टी भी प्लस में, तो ये आ जाएगा फोर टी का स्क्वायर। फोर को माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे आ जाएगा माइनस का ट्वेल्व, फोर थ्री जा ट्वेल्व, साइन चेंज, ज़ीरो आ गया। और हमें क्या चाहिए था, रिमाइंडर फैक्टर के लिए रिमाइंडर ज़ीरो आना चाहिए, तो ये हमारा फैक्टर हो गया, राइट। तो इसको लिखेंगे, ये हमारा सारा रफ वर्क है, यहाँ लिखेंगे here remainder equal to zero, so t square minus three is a factor of ये पूरी वैल्यू टी की पावर स्क्वायर प्लस टी की power cube minus two T की power square minus nine T minus twelve, right. तो ये हमारा सॉल्व होता है। सेम इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर सेकंड भी, question number second g x हमें ये गिवन है, पी एक्स हमें ये गिवन है। अब इसको डिवाइड, इसको भी वैसे डिवाइड करेंगे जैसे हमने क्वेश्चन नंबर वन में किया। फर्स्ट टर्म यहाँ ले लेंगे रफली थ्री एक्स की पावर फोर अपॉन में फर्स्ट टर्म जी एक्स का एक्स स्क्वायर, इसको से डिवाइड करेंगे तो इसकी पावर टू हो जाएगी, फोर से टू कट गया टू बच गया, यहाँ लिखेंगे थ्री एक्स की पावर स्क्वायर। अब इस वाले नंबर को इस पूरे नंबर से मल्टीप्लाई करके यहाँ लिखेंगे, थ्री का मल्टीप्लाई एक्स से करेंगे तो थ्री एक्स की पावर फोर, क्योंकि यहाँ पे स्क्वायर है यहाँ पे स्क्वायर है, जब नंबर्स जो नीचे जो नंबर्स होते हैं वेरिएबल के साथ वो नंबर क्या मल्टीप्लाई होते हैं तो ऊपर की वैल्यू क्या होती है, पावर क्या होती है, प्लस हो जाती है। तो थ्री एक्स की पावर फोर, थ्री थ्री जा नाइन, नाइन एक्स की पावर क्यूब प्लस में नाइन एक्स इसकी power cube, three x square को प्लस वन से मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पे क्या आ जाएगा प्लस में थ्री एक्स की पावर स्क्वायर, साइन चेंज ये कट जाएगा, यहाँ पे माइनस नाइन है और यहाँ पे प्लस फाइव है, तो नाइन में से फाइव माइनस होगा तो माइनस का फोर एक्स की पावर क्यूब, यहाँ पे माइनस, यहाँ पे माइनस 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 प्लस, लेकिन साइन किसका लगता है, जो नंबर बड़ा होता है, तो दोनों माइनस में है तो माइनस ले लेते हैं, सेवन माइनस में है तो टेन एक्स की power square plus two x plus two, right. अब यहाँ पे पहला टर्म ये है फोर एक्स की पावर क्यूब अपॉन में एक्स स्क्वायर, इसको इससे काट डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे क्या बचेगा फोर एक्स, ये माइनस में है तो यहाँ ले लेंगे minus four x, four x को माइनस फोर एक्स को इस पूरे से मल्टीप्लाई करके यहाँ लिखेंगे तो minus plus minus four x x square x का cube, four x minus plus minus four three जा twelve x x x square, right. अब यहाँ पे four minus plus minus four one जा फोर और एक्स, राइट। तो अब साइन चेंज, तीनों माइनस में थे तो ये प्लस में हो जाएंगे। अब साइन चेंज होके ये टेन है, ये प्लस में टू एक्स, ट्वेल्व एक्स है, ट्वेल्व एक्स में से टेन एक्स को माइनस करेंगे तो यहाँ पे क्या बचेगा, टू एक्स का स्क्वायर, यहाँ पे टू और ये फोर दोनों प्लस में, तो ये हो जाएगा सिक्स एक्स, यहाँ पे टू एज इट इज़ ले लेंगे। अब पहला टर्म ये वाला नंबर बचा है तो अब ये ले लेंगे, अपॉन में इसके स्क्वायर से स्क्वायर गया तो क्या बचा टू, ये वाला नंबर तो यहाँ ले लेंगे, ये प्लस में है तो प्लस में टू, टू को इस पूरे से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा टू एक्स की पावर स्क्वायर, टू को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे टू थ्री जा सिक्स, सिक्स एक्स, टू को टू, टू को वन से मल्टीप्लाई करेंगे आ जाएगा टू, साइन चेंज, ये भी कट गया, ये भी कट गया, ये भी सारे कैंसिल होके ज़ीरो आ गया। तो हम इसको भी लिख सकते हैं, इसका भी रिमाइंडर हमारा ज़ीरो आ गया। तो जैसे हमने क्वेश्चन नंबर वन में लिखा है वही लाइन इसमें भी लिखनी है, हेयर रिमाइंडर ज़ीरो। सो यहाँ पे क्या आएगी, g x is a factor of the p x, right. तो ये आप खुद से लिख सकते हैं, आप खुद लिख लेना, मैं इसके आगे का क्वेश्चन नंबर थर्ड करवाती हूँ। क्वेश्चन नंबर सेकेंड का थर्ड, इसमें भी डिवाइड करेंगे, x की पावर फाइव, यहाँ पे जो भी टर्म है वहाँ रफली यहाँ पे हम ले लेंगे फाइव अपॉन में x की पावर क्यूब, इससे इसको डिवाइड करेंगे, x की पावर फाइव है, ये x की पावर क्यूब है, तो अगर इसको हम डायरेक्ट डिवाइड भी कर सकते हैं या फिर हमें हमने ये भी पढ़ा हुआ है नाइन्थ क्लास में कि x जब ये मल्टीप्लाई होते हैं x m अपॉन में x n, तो इसको क्या ले लेते हैं x m माइनस एन, तो हम इस इस मेथड से भी कर सकते हैं या फिर इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं एक तीन से ये थ्री से ये फाइव, फाइव में से थ्री माइनस हो जाएगा तो टू, तो हम x की पावर स्क्वायर भी ले सकते हैं या फिर हम इस मेथड से भी सॉल्व कर सकते हैं, मतलब x यहाँ पे आ जाएगा फाइव माइनस थ्री तो x की पावर टू, तो हम ये भी यूज़ कर सकते हैं, ये दोनों से एक ही मेथड आएगा, तो आप किसी से भी कर सकते हैं। x की पावर यहाँ पे स्क्वायर आया इस मेथड से या इस मेथड से किसी से भी। अब यहाँ पे जो मैथ, यहाँ पे जो टर्म है इस टर्म को इस पूरे से मल्टीप्लाई करेंगे, एक्स स्क्वायर एक्स की क्यूब, तो यहाँ पे आ जाएगा एक्स की power five x x x और पावर थ्री और टू फाइव हो जाएगा। जब एक्स यहाँ पे जैसे हमने माइनस करा था, यहाँ मल्टीप्लाई यहाँ पे डिवाइड हो रहा था, इसीलिए अगर यही नंबर एक्स की पावर m इंटू एक्स की पावर एन होता है तो यहाँ पे क्या होता है, कॉमन एक्स हो जाता है और m प्लस एन हो जाता है, तो यहाँ पे एक्स टू प्लस थ्री तो कितना हो जाएगा, x की पावर फाइव हो जाएगा। मतलब बिल्कुल इसी का अपोजिट है। ये हमने क्वेश्चन क्लास नाइन्थ में हमने पढ़ चुके हैं, इसलिए मैं बहुत आ, हल्का सा रफ आइडिया दे रही हूँ। अगर आपको ये चीज़ें समझ में नहीं आई और अगर अगर आपको इसके बारे में और पढ़ना है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, फिर मैं इसकी एक फुल वीडियो बना दूँगी, राइट। तो x की पावर एक्स स्क्वायर को हम इस पूरे से मल्टीप्लाई करेंगे, एक्स स्क्वायर यहाँ पे फाइव आ गया, x को माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस यहाँ पे स्क्वायर है और यहाँ पे सिंगल है तो क्यूब ही आएगा। यहाँ पे स्पेस छोड़ना था बट मैंने स्पेस नहीं छोड़ा क्योंकि मुझे दिख रहा था कि स्क्वायर से अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो क्यूब पे ही आएगा, फोर की वैल्यू नहीं आ रही इस पर, इसलिए मैंने स्पेस नहीं छोड़ा इस पर। एक्स को एक्स स्क्वायर को थ्री एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री एक्स की power cube, three x square को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा प्लस एक्स स्क्वायर। अब यहाँ पे साइन चेंज, माइनस माइ प्लस माइनस, ये कैंसिल हो जाएगा। फोर एक्स के क्यूब में से थ्री एक्स के क्यूब को माइनस करेंगे तो सिंगल एक्स के क्यूब रह जाएगा। यहाँ पे प्लस माइनस ये भी डिवाइड हो मतलब कैंसिल हो जाएगा, ये प्लस में माइनस में, तो ये वाला नंबर एज it is ले लेंगे, प्लस का थ्री एक्स प्लस वन। अब हमारे पास ये वाला नंबर बचा तो ये ले लेंगे रफली यहाँ पे अपॉन में ये नंबर, इससे ये डिवाइड हो जाएगा पूरा पूरा वन टाइम में कटा डिवाइड हुआ। और यहाँ पे एक चीज़ और, ये प्लस ये माइनस है ये प्लस है, तो साइन इसमें से ये वाला लेगा क्योंकि ये बड़ा नंबर है, राइट, बड़ा नंबर का साइन लगता है हमेशा। अब यहाँ पे ये जो वन है ये माइनस में था तो ये माइनस में आएगा, माइनस वन, माइनस वन को इस पूरे से मल्टीप्लाई करके यहाँ लिखेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा ये माइनस वन और एक्स का क्यूब, तो ये हो जाएगा माइनस एक्स, एक्स की क्यूब, माइनस एक्स और minus three, minus minus plus one, three जा थ्री और एक्स, राइट। अब वन वन जा one, plus minus minus one, sign change, plus minus ये प्लस, ये कैंसिल हो जाएगा, ये प्लस माइनस ये भी कैंसिल हो गया, ये वन ये वन ये प्लस ये प्लस, तो ये क्या हो जाएगा टू, राइट। तो हमारा रिमाइंडर इक्वल टू टू आ गया। तो हमारा रिमाइंडर नॉट इक्वल ज़ीरो आ रहा है। हमने क्या बताया था, रिमाइंडर नॉट इक्वल ज़ीरो आएगा तो वो क्या होगा, वो फैक्टर नहीं होगा। तो हम लिख सकते हैं यहाँ पे सो एक्स की power cube minus three x, three x plus one is not a factor of x की पावर फाइव। ये वाली पी एक्स की वैल्यू लेंगे, P x, P x square x की power five minus four x की क्यूब प्लस एक्स का square plus three x plus one, right. तो क्वेश्चन यहीं ख़त्म।